दोस्तों, आज मैं आपको लेकर आया हूं हिमाचल की सबसे खूबसूरत जगह पर सबसे स्वादिष्ट पहाड़ी खाना खिलाने के लिए, जो कि एक पहाड़ी दीदी अपने हाथों से चूल्हे पर बनाती हैं और यहाँ पर फिल्म स्टार Sunny Deol अक्सर खाना खाने आते हैं। ये जगह jana waterfall के नाम से मशहूर है। यहाँ चूल्हे की रोटी, सरसों का साग, कड़ी, राजमा चावल, देसी घी, बिच्छू कूटे की चटनी, Siddu और पहाड़ी लिंगड़ी की सब्जी, ये इतना सब आपको खाने को मिलता है, वो भी बहुत ही खूबसूरत झरने के पास बैठकर। तो आइए आज हिमाचली खाने का पूरा मेकिंग देखते हैं और आपको आज खा करके भी बताते हैं।
हेलो दोस्तों, welcome to virtual Banjara. मेरा नाम है आशीष और मैं आज आया हूँ jana waterfall, जो कि Manali से Kullu की तरफ जब आप आते हैं ना तो रास्ता कटता है एक Nagar की तरफ, ऊपर जाके 7000 फीट ऊपर ये jana waterfall है। और jana waterfall जब भी आप आएंगे ना तो जहाँ आपकी Google location ख़त्म होती है वहीं पे जस्ट सामने एक ये है SAGAR THAKUR DHABA, जो कि एक पहाड़ी दीदी चलाती हैं और यहाँ पर बनाती है पहाड़ी देसी खाना। और वो देसी खाना क्या है, अंदर चलते हैं और आपको बताते हैं। आइए। Hello ma'am, आपका नाम?
Hello sir जी, Sumita Thakur.
Sumita Thakur. ये किसके नाम पे है?
ये मेरा बेटे का नाम SAGAR THAKUR है, फिर उसी के नाम पे रख लिया है ढाबे का नाम।
अच्छा, तो कितना टाइम हुआ है आपको यहाँ पे?
हमें हो गया लगभग 15 साल।
15 साल हो चुके हैं।
हाँ जी सर जी।
और ये वाटरफॉल कितना पुराना है?
सर जी वाटरफॉल तो सदियों से चला आ रहा है, पर एक बात है कि जब से क्लाइंट आना शुरू हो गया तो थोड़ा फेम मतलब हो गया, तभी जाना गया इसको।
<laughs> और मैं ये सबसे पहले आते ही मुझे ये बोर्ड दिखाता है ना, और इसमें मुझे Sunny Deol दिखे, तो ये क्या है, कब आए थे, इसके पीछे का क्या था?
सर जी यहाँ पे ना बॉलीवुड के बहुत से लोग आते रहते हैं, जैसे Sunny Deol जी आए थे, फिर बाद में यहाँ पे अनन्या पांडे जी आई थी, और ऐसे बहुत से लोग हैं जो इधर jana waterfall साइड घूमने आते हैं और यहाँ का Local food का एंजॉय करने आते हैं।
तो यहाँ का Local food क्या है और आप क्या क्या बनाते हो?
सर जी हम बनाते हैं यहाँ के Local food जैसे मक्का की रोटी, सरसों का साग, और एक होती है स्पेशल लिंगड़ी की सब्ज़ी, वो बनाते हैं। और जाटू चावल, लोकल में जाटू बोलते हैं, हिंदी में रेड राइस बोलते हैं। और साथ में लोकल राजमा, कढ़ी, सरसों का साग, और साथ में देसी घी, शक्कर, चटनी, अचार और Siddu, जो यहाँ का Siddu स्पेशल लोकल डिश है।
अच्छा,
आइए सर जी मैं आपको दिखाती हूँ अपना किचन।
हाँ <laughs> बिल्कुल, thank you. तो दोस्तों ये है इनका किचन, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये कुछ लोकल्स बैठे हैं यहाँ पे, और आप लोग यही खाना खाते हो क्या? बढ़िया, देखो बिल्कुल रॉ है यहाँ पर, ये लकड़ियाँ हैं, टेबल भी मेरे ख्याल से लकड़ी ही है ना। बहुत बढ़िया। और ये है इनका किचन का पूरा जो सेटअप है। ये आपके बेटे
ये मामा के बच्चे हैं।
मामा के बच्चे हैं, ओके। तो ये इनका किचन है, बहुत ही रॉ, बहुत ही पहाड़ी स्टाइल है, सही है ना?
हाँ जी सर जी।
तो ये है चूल्हा, और ये इसके ऊपर लोहे की है क्या?
अभी हम इसके ऊपर आपको मक्की की रोटी बनाएंगे ना, फिर इसी के ऊपर रखेंगे।
हाँ हाँ,
अभी आपको दिखाती हूँ मक्की की रोटी कैसे बनाते हैं।
अरे वाह।
पहले तो आटा को गूंद लिया,
तो आपके यहाँ तो रेगुलर कस्टमर्स आते रहते होंगे ना?
बहुत ज़्यादा सर जी।
तो सुबह कितने बजे तक स्टार्ट हो जाता है यहाँ पे पहुँचने के लिए?
सर जी बनाने के लिए तो हमें 6:30-7 बजे उठना पड़ता है, पर कस्टमर आना शुरू हो जाता है लगभग 9 बजे के बाद ही शुरू।
अच्छा,
और इसको देखो हम अब बनाएंगे ऐसे भी बना हाथ पे।
बढ़िया। और ये नीचे आपने क्या रखा है, बटर पेपर है यहाँ?
ये अगर जैसे ना बने तो फिर ऐसे रखो, ये है, ये
अच्छा, मतलब हैबिट वाली बात है। बहुत बढ़िया,
हाथ से बने तो हाथ की बात, ये ऐसे उठा लिया। ये देखो सर जी, अब मैं बताती हूँ कहाँ रखना है इसको।
क्या बात है।
ये देखो चूल्हे पे ये बन गई हमारी रोटी।
तो ये जिस पे आपने रखा है ना, ये लोहे की पट्टी है।
ये पूरा लोहे का बना है, इससे पता है कि ये इसलिए बना, हमारा नहीं एक तरफ से लोको तंदूर होता है।
अच्छा अच्छा,
जैसे इससे ऐसा हो रहा है कि एक तंदूर बन गया, तंदूर पे हमने कितने बर्तन रखे हैं
ये सारे गर्म हो रहे हैं एक साथ,
एक साथ, सारे गर्म हो रहे हैं। इससे ऐसा हो रहा है कि लकड़ी की भी बचत भी हो रही है और खाना भी अच्छा बन रहा है।
क्या बात है।
हम खाना बनाते हैं और सुबह से खाना उबल रहा है, और जिससे खाना और टेस्टी हो जाता है।
<laughs> तो ये देखो दोस्तों, ये
ये देखो ये हो गया रोटी। अभी तो ऊपर पक रही है, थोड़ी देर बाद मैं आपको इसको चूल्हे में बिल्कुल कोयले पे पका के दिखाऊंगी।
बहुत बढ़िया जी।
और फिर
तो आपने एक और सब्जी बताई थी, वो क्या थी?
सब्जी वो है लिंगड़ी की सब्जी।
ये है क्या?
ये होती है देखो लिंगड़ी की सब्जी।
तो ये कहाँ कहाँ से आती है?
मैं आपको बताती हूँ, ये बिना खाद स्प्रे के जंगलों में पाई जाती है, और जंगलों में भी वहाँ जहाँ साफ पानी उसके आसपास। मैं आपको दिखाती हूँ ये सब्जी कहाँ लगी हुई है। चलो सर जी, आओ सर जी।
दिखाइए दिखाइए प्लीज, thank you. तो ये भी एक वाटरफॉल।
ये हमारे टेबल चेयर है बैठने के लिए वाटरफॉल के पास।
अरे वाह जी वाह, क्या बात है।
सर जी इसको भी देखना, ये बिच्छू गुट्टी, इसकी हम सब्जी आपको अभी खिलाएंगे और चटनी खिलाएंगे।
ये क्या होता है? अच्छा, इसकी भी, क्या बात, क्या बात है।
हाँ सर जी अभी दिखाऊंगी आपको।
ये देखो दोस्तों, ये इनकी सिटिंग एरिया है और ये जा रहे हैं देखो वो सब्जी लेने के लिए, और मैं भी देखो यहीं से जा रहा हूँ।
ये देखो सर जी, ये जो लिंगड़ी है ना, इसका ये पौधा है।
हाँ अच्छा,
और ये देखो यहाँ, ये देखो इधर लगी है लिंगड़ी।
हाँ जी हाँ, ये लगी हुई है ना, निकाल लीजिए एक।
ऐसा तोड़ा देखो जो नेचुरल घास में लगी हुई है।
क्या बात है। तो ये क्या फायदा करती है इसकी सब्जी?
सर जी जैसे कि ये ना बहुत ही हेल्दी होती है अपने शरीर के लिए। सबसे बड़ी बात तो ये बिना खाद स्प्रे के खुद उगती है।
अच्छा,
ऐसा माना जाता है हमारे बुजुर्गों का कि इससे कई बीमारियां जो खत्म हो जाती है। आप इसको खाते रहना।
बहुत बढ़िया। आइए जी, बना के दिखाइए।
चलो सर जी,
एक मिनट।
अभी हम आपको ये लाए लिंगड़ी, इसकी सब्जी बना के खिलाएंगे।
बहुत बढ़िया। इतना ही कर लेना हीटी।
ये है मेरी बेटी भव्या ठाकुर, जो भी अभी स्कूल से आई है।
ओके। अच्छा, ये है SAGAR THAKUR, ये है मालिक,
हाँ, इसके नाम से ही ये ढाबा है, SAGAR THAKUR dhaba. अब मैं आपको बताती हूँ हम रोटी कैसे पकाते हैं।
है ना?
ये तो सिर्फ हमने ऊपर रखा हुआ था। ये देखो सर जी,
तो ये है जी, देखो क्या बात है, देखो बिल्कुल ऑथेंटिक तरीके से जैसे गांव देहात में बनाया जाता है। और ये Jana waterfall है, और ये बहुत कितनी ऊंचाई पे होगा ये कुछ?
7000। अच्छा,
इस पे बनाते हैं हम Siddu. ये जो Siddu
वाह यार, ये है Siddu. देखो Siddu हमने कल Manali मॉल रोड पे खाया था, अच्छा था, बट अभी आपका भी आज ट्राई करके देखेंगे, राइट?
बहुत हम इसको हम देसी घी के साथ खिलाते हैं सर जी।
बहुत बढ़िया, देसी घी के साथ।
जो देसी गाय होती है ना, लोकल गाय, उनकी।
जी जी जी।
और बिच्छू गुट्टी की चटनी जो मैं आपको अभी थोड़ी देर पहले बताई थी, जो थोड़े एक पत्ता जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था, उसकी चटनी होती है
बिच्छू कुट्टा क्या होता है ये बताओ पहले। <laughs> हाँ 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 हाँ, तो उसको बिच्छू कुट्टा क्यों बोलते हैं?
सर जी। अगर उसको हाथ में लगाए तो ऐसे चुभती है, उससे डर लगता है कि पता नहीं क्या ही चुभ गया।
अच्छा, इसीलिए। <laughs> बहुत बढ़िया जी।
ये तो गया Siddu के बाद बनता है यहाँ का रेड राइस।
और रेड राइस, ये लोकल राइस है क्या यहाँ का?
सर जी यही हमारे खेतों में उगते हैं, ये बहुत ही पौष्टिक होते हैं।
अच्छा
पौष्टिक इसलिए होते हैं क्योंकि सर जी इसका नेचुरल एक तो कलर ऐसा है, दूसरा इसका ना सिर्फ इसको मशीनों में नहीं करते हैं, हाथ से कूटते हैं, सिर्फ इसका छिलका उतारते हैं।
अच्छा,
हाँ जी। और फिर खिलाते हैं हम कढ़ी, जो देखो सर जी ये छाछ वाली कढ़ी है देखो।
क्या बात है यार, ये वो छाछ वाली कड़ी है ना? ये देखो यार दोस्तों, ये है कड़ी, बहुत बढ़िया।
और देखो सर जी ये है राजमा।
और ये क्या है? ये
सर जी ये है हमारा देसी घी,
देसी घी है?
जो मैंने आपको अभी Siddu दिखाया ना सर जी।
हाँ,
Siddu को आप देसी घी डाल के चटनी के साथ खा सकते हैं।
क्या बात है। ये देसी घी मतलब आपके पास गाय और ये सारी चीजें हैं क्या?
हमारा गांव में आय का साधन उनका ये है, वो गाय पालते हैं, फिर दूध घी निकालते हैं, फिर हमें दे देते हैं ताकि उनके इनकम भी हो जाए और हमारे काम भी आ जाता है।
अच्छा।
ये सारा घी कभी तो सीज़न में एक दिन में ही लग जाता है।
हम्म।
सीज़न जैसे मई जून होता है ना, 15 अप्रैल से लेके 15 जुलाई तक इतने लोग आते हैं कि इतना घी एक दिन में ही लग जाता है।
एक दिन में लग जाता है 4 डब्बे?
हाँ सर जी। और बहुत से लोग पहले घी टेस्ट करते हैं, फिर अपने साथ ले जाते हैं, बोलते हैं इतना शुद्ध घी हमारे वहाँ नहीं मिलेगा।
हाँ। अरे वाह, तो मैं भी देखता हूँ और फिर हो सका तो मैं भी आपसे खरीद लूंगा।
अभी आपको खिलाऊंगी, जब मैं आपको खाना परोसूंगी ना सर जी, फिर घी, Siddu, राजमा, कढ़ी, रेड राइस, मक्का की रोटी, लिंगड़ी की सब्जी, सरसों का साग, देसी घी, सब कुछ खिलाऊंगी आपको।
हम्म। जी। <laughs> आपने रहा नहीं जा रहा, अब आप खिला ही दो।
ओके।
आपके पास वैसे तो सारी चीजें बनी हुई है ना, आपने सिर्फ रोटी बनानी है।
हाँ जी सर जी, हाँ जी। अभी बना के आपको बताएंगे हम लिंगड़ी की सब्जी, सब कुछ बताऊंगी कैसे तोड़ना तो हमने बता दिया, फिर लाई भी है, देखो ये देखो ये है लिंगड़ी की सब्जी, इसको भी हम काटेंगे और आपके सामने सामने बना के खिलाएंगे आपको।
पूरी रेसिपी दोगे? बिल्कुल। हम्म। बहुत बढ़िया। तो इसको,
ये देखो सर, ये है ऐसी, इसके छोटे छोटे पीस करके
ओके, तो ये डायरेक्ट काट के बना देते हो, इसमें कुछ धोने का या ऐसा कुछ होता है क्या?
सर जी हो सके तो ये बिल्कुल मैंने शुद्ध लाई है, इसमें ना मिट्टी होती है ना खाद स्प्रे होती है।
हम्म।
धोना चाहे तो धो सकते हैं, पर अगर इसको धोएंगे ना तो इसकी सब्जी अच्छी नहीं बनती है, क्योंकि वो पानी होता है ना, पानी लग जाता है। मैंने आपके सामने ये तोड़ी है, बिल्कुल साफ़ सुथरी है।
बिल्कुल। चलिए जी,
ये देखो, फिर भी धोना चाहे तो धो सकते हैं ताकि मन को।
नहीं यार फिर जैसे आप बनाते हो वैसे खिला दो, कोई कोई इशू नहीं है।
ये देखो सर जी, ये तो
ये दोस्तों देखो इन्होंने ये काट रखी है यहाँ पे, आप देख सकते हो पूरा इस तरीके से। ठीक है जी, बहुत बढ़िया।
सबसे पहले तो देखो ये हमने आग के ऊपर लोहे की फ्राई चढ़ाई हुई है।
ओके,
लिंगड़ी की सब्जी जितने लोहे के बर्तन में बने उतना टेस्टी बनता है।
हाँ अच्छा।
और ये अब हम इसमें डाल रहे हैं देसी घी,
<laughs> ये देखो दोस्तों देसी की जो यहाँ का लोकल घी है, और ये डल गया सबसे पहले पैन में। बहुत बढ़िया यार।
और देसी घी के बाद डालेंगे हम इसमें जीरा।
जीरा, तो ये ड्राई सब्जी होती है ना?
बिल्कुल, अगर लिंगड़ी की सब्जी में कभी भी थोड़ा भी पानी गया तो सब्जी का कोई भी टेस्ट नहीं रहेगा,
अच्छा, इसीलिए आपने बोला था इसको धोते नहीं है।
क्यों अगर धोएंगे ना तो उसमें पानी रह जाएगा और जिससे सब्जी बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। ये डाला जीरा, अब डालेंगे हम इसमें प्याज।
ये दोस्तों देखिए डल गया जी प्याज, बहुत बढ़िया।
सर जी बस हल्का हल्का ब्राउन हो जाए तो इसमें हम नमक, मिर्च, हल्दी मिला देंगे और फिर सब्जी डाल देंगे।
ओके,
मतलब ये सब्जी ऐसे कि जो बिल्कुल आसानी से 5 मिनट में बन जाती है।
बाकी पता है आपको, मेरे को रेसिपी से ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस जगह को देख के। क्या जगह है यार, मतलब ना पूरा पहाड़ों में घिरा हुआ है, बड़े बड़े पेड़ है, मतलब जितनी साइज आप सोच सकते हो ना पेड़ की, उतने लंबे पेड़ है यहाँ पे।
अच्छा सर,
और उसके अलावा ये रोड है, यहाँ पे देखो कार पार्किंग भी अच्छी खासी है, हमने हमारी गाड़ी लगाई है यहाँ सामने। और ये है पूरा देख सकते हैं, मज़ा आ रहा है। और इसी के पास में है देखो ये, और ये मैडम यहाँ पे सब्जी बना रही हैं, बिल्कुल पहाड़ी स्टाइल। क्या बात है जी। अभी नमक डाल रहे हो आप?
ये सब्जी हो गया नमक,
ओके जी, ये डल गया जी थोड़ा सा नमक। और अभी ये है हल्दी,
हल्दी,
ये डाल जी थोड़ी सी हल्दी,
और अब डालूंगी मैं मिर्ची। अब मिर्ची डालना अपने टेस्ट के अनुसार।
मिर्ची। अच्छा, ये कौन सी मिर्ची एक बार दिखाएंगे आप?
अब घर पे बनाया होती है ना लाल मिर्च, कूटी की हुई होती है।
कूटी हुई हाथ से।
ये हो गया देखो हमारा तड़का तैयार।
ये हो गया तड़का तैयार।
और अब डालेंगे हम जो हमने लिंगड़ी की सब्जी काटी हुई है ना, उसको डालेंगे।
हाँ, ये डल गई दोस्तों लिंगरी की सब्जी, बहुत बढ़िया फ्रेश, अभी पहाड़ से तोड़ के लाए हम ये सब्जियां।
ये देखो जो लिंगड़ी की सब्जी होती है ना, इसमें ना इतना रस्सा होता है कि खुद पे खुद इसमें रस निकल जाता है।
क्या बात है। हाँ
अगर हम इसमें हल्का भी पानी डालेंगे तो लिंगड़ी का टेस्ट बिल्कुल ख़राब हो जाता है।
हाँ, ओके दोस्तों देखो ये है एक पहाड़ी रेसिपी, बिल्कुल नई रेसिपी है। और ये मेरे ख्याल में मैंने तो आज तक नहीं खाई, और अगर आपने खाई हो तो बता देना, बाकी कमेंट करके बताना किस किस ने खाई है।
ये कर दिया हमने बंद और 5 मिनट में पक जाएगी।
तो बाकी की तैयारी कर लें जब तक अपन, है ना?
अब आपको हम थाली परोसेंगे, ठीक है सर जी।
ठीक है जी, थाली लगाते हैं।
फिर बताएंगे आपको कैसे कैसे हम कौन सी चीज़ किस तरह खिलाते हैं।
तो ये सबसे पहले अब क्या डाल रहे हैं अपन?
ये है कढ़ी।
ये है दोस्तों देखो कढ़ी, ये छाछ वाली कढ़ी है ना?
हाँ जी सर जी, एक
तो इसमें आप वो लहसुन का तड़का लगाते हो?
लहसुन का भी लगाते हैं, फिर इसमें वो डालते हैं, प्याज डालते हैं।
अच्छा, और ये हो गए जी राजमा, ये देखिए बहुत बढ़िया।
ये हो गया हमारे राजमा।
तो ये जो आपकी थाली है इसमें कितनी चीजें टोटल आ जाती हैं?
इसमें हो जाती है 10-11 चीज़ें होती है। ये हो गया सरसों का साग, सरसों का साग और साथ में ये जो बिच्छू गुट्टे का पत्ता है ना, ये डाला जाता है, हाँ, ताकि सब्जी और टेस्टी हो जाए।
सरसों का साग भी है क्या? हाँ इसमें, अच्छा
हो गया Siddu
ये आ गया जी Siddu, देखो गर्मा गर्म, क्या शानदार लग रहा है ये देखो, सॉफ्ट सॉफ्ट, बहुत बढ़िया। हमारी थाली अब तैयार हो रही है।
और ये हो गया हमारा रेड राइस।
रेड राइस, ये लोकल राइस है यहाँ का दोस्तों, मोटा दाना है, देखो आप देख सकते हो। और इन्होंने बताया था सिर्फ छिलका उतार के बना देते हैं, है ना?
बिल्कुल हेल्दी और पौष्टिक होता है ये।
क्या बात है यार, बहुत सही।
ये तो हो गई हमारी एक नॉर्मली थाली और साथ में खिलाते हैं हम इसके साथ मक्की की रोटी।
ओके, तो ये आ गई जी हमारी मक्के की रोटी, बिल्कुल चूल्हे वाली, आप देख सकते हो यहाँ पर।
और जो Siddu है, Siddu को खाते हैं देसी घी डाल के बिच्छू गुट्टे की चटनी के साथ।
हाँ अच्छा, बिच्छू कुट्टे की चटनी के साथ, ओके। इसका नाम बड़ा डेंजर है यार।
और ये आज जो आपने सब्जी बनाई थी ना अभी लिंगड़ी की, ये उसी का अचार है।
जी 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 जी, क्या बात है।
बिच्छू गुट्टे की सब्जी होती है 2 मंथ, मई जून।
ठीक है, ओके।
उसके बाद ये सख्त हो जाते हैं क्योंकि नेचुरल सब्जी है, तो इसको स्टोर करने का एक सबसे बड़ा तरीका होता है।
तो इसमें आप क्या डालते हो अचार बनाने के लिए,
अचार में सच्ची जो भी अचार के मसाले होते हैं ना, इसमें सरसों का तेल, जीरा, जो किसी भी अचार बनाने में होता है ना, वही वाला है।
है ना? ओके, बहुत बढ़िया जी। ये देखो, ये तो है लिंगरी का अचार।
और ये है मीठा, मतलब गुड़। जब आप खाना खाएंगे कुछ मीठा चाहेंगे तो जो ये मक्की की रोटी है, वैसे तो आप इसको सरसों के साथ और लिंगड़ी के साथ खाएंगे, बट आपका दिल करे कि अब मीठी मीठी रोटी खाने थी, जैसे हमारे घरों पे होता है, खासकर कभी तो शौक से खाते हैं, कभी होता है कि यार कुछ खाने को नहीं है, रोटी पे घी शक्कर डाला और खा लिया।
हाँ जी जी जी, बिल्कुल सही बात है। तो दोस्तों देखो फाइनली सारी चीज़ें हमारी टेबल पे लग चुकी है और ये फाइनली हमारी लिंगरी की सब्जी बन करके आ गई है।
ये देखो सर जी, बन गई हमारी सब्जी रेडी।
बहुत बढ़िया, देखो कितनी सही लग रही है यार, ये देखो शानदार, बहुत बढ़िया, thank you. तो ये है हमारी आज की दावत। तो दोस्तों ये देखो हमारी सारी चीज़ बन चुकी है, अब उठा ली है दीदी ने हाथ में, और अब हम चलते हैं, कहाँ चल रहे हैं अपन?
खाने के टेबल पे जहाँ आपको मैं बिठाऊंगी, जो झरने के पास है।
अरे वाह यार, देखो दोस्तों ये है माहौल Jana waterfall.
आ जाओ सर जी,
हाँ
Jana waterfall के पास। ये देखो सर,
क्या बात है जी, ये देखो हम ऊपर जा रहे हैं अब। जगह देखो यार कितनी सही जगह है ये, बहुत ही शानदार यार।
ये देखो
ये देखो यहाँ से वाटरफॉल हो रहा है और जो Jana waterfall यहाँ का फेमस वाटरफॉल है उसी का ये एक छोटा सोर्स है। और ये जो है हमारी सारी जो दावत है आज की यहाँ लग चुकी है। हेलो दोस्तों, welcome to virtual Banjara, मेरा नाम है आशीष। Manali से Kullu के रास्ते जब आप आते हैं ना, तब यहाँ से इसका नगर की तरफ रास्ता कटता है, राइट। और तकरीबन 15 से 16 किलोमीटर ऊपर है ये। और जो इस बीच में वादियां आती है ना, मतलब आप देख के दंग रह जाओगे। तो मतलब इतना सही रास्ता था ना वो। और फाइनली फिर हम लोग यहाँ पहुंचे और उसका नाम है
Sagar Thakur dhaba.
SAGAR THAKUR DHABA, ठीक है। तो SAGAR THAKUR DHABA का ये पूरा वीडियो आज हमने बनाया है, इसलिए बनाया है क्योंकि एक तो यहाँ पे दीदी जो है बहुत ही सही तरीके से, लोकल तरीके से यहाँ पे सारा खाना बनाती हैं चूल्हे पे, और क्या क्या बनाया उन्होंने हमने आपको सारी, और एक बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ की लोकल डिश की निगरी की आपको सब्जी भी हमने दिखाई है। अब खाएंगे, आपको जायका बताएंगे और दीदी से पूछ लेते हैं कि कैसे किसको कैसे खाना चाहिए। तो एक बार
पूरी थाली है हमारी। अब मैं आपको बताती हूँ, जैसे Siddu है जो बाहर से तो गेहूं के आटे का बना होता है, अंदर से अखरोट और खसखस का इसमें स्टफ भरा होता है।
ओके, ये जो फिलिंग है ना इसके अंदर आप देखो, ये कौन सी है दीदी फिलिंग इसके अंदर?
ये पॉपी सीड और अखरोट की मिक्स होती है।
पॉपी सीड एंड अखरोट।
Yes sir.
ये देखो दोस्तों, ये है इसके अंदर की फिलिंग और गर्मा गर्म है, धुआं आप देख सकते हो, है ना। अब इसको
और इसको आप घी डाल के, ऐसे देसी घी डाल के
क्या पर है यार, नीचे गिर रहा है देखो <laughs> बहुत ही सही। और ये बिच्छू कुट्टा की चटनी, क्या बात है जी।
चटनी के साथ खा सकते हैं।
देखो ये दोनों चीज़ें डाल दी हैं, घी और चटनी। ट्राई करके देखते हैं। बहुत अलग स्वाद है जो हमने कल खाया था ना, हमने दोस्तों Manali में भी खाया था, लेकिन उससे बिल्कुल अलग स्वाद है। और जो बिच्छू कुटा की चटनी है ना, वो सच में थोड़ी अलग है, फ्लेवर ज़्यादा आ रहे हैं। जैसे धनिया की चटनी बनती है ना, तो धनिया का फ्लेवर थोड़ा धीमा होता है, बट इसका फ्लेवर थोड़ा सा शार्प है।
इसमें सर जी ये सिर्फ बिच्छू गुट्टी नहीं होता है, इसमें बिच्छू गुट्टी का पत्ता, पुदीना, धनिया, लहसुन, ऐसी बहुत सी चीज़ें मिलाई जाती है जो नेचुरल चीज़ें होती है हमारे खेतों में।
बहुत बढ़िया यार। लेकिन ये जो घी है ना, ये देसी घी का फ्लेवर भी आ रहा है।
तो प्योर देसी का
बाकी देखो मैं इसके अंदर आपको डाल के दिखाता हूँ। वैसे मैं जब से आया हूँ ना यहाँ पे, तब से मैंने घी नहीं खाया, पता है।
पुदीना होगा, लहसुन होगा, धनिया होगा, हल्का जैसा सरसों का पत्ता भी होगा, और ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जिसको हम इसमें मिक्स करते हैं।
बहुत सही लग रहा है, बहुत बढ़िया।
ये देखो मक्के की रोटी,
ये आ गई जी देखो मक्के की रोटी गर्मा गर्म। ये देखो धुआं निकल रहा होगा इसमें से अभी भी, ये देखो आ रहा है मज़ा। देखो पहाड़ी इलाका है, गर्मा गर्म खाना है, और गाइड करने के लिए दीदी भी हैं, बताइए।
जैसे मक्के की रोटी को आप थोड़ा घी लगा के, जैसे आप घी लगाएंगे ना इसमें, अपने टेस्ट के अनुसार ही लगाना घी।
ओके अच्छा <laughs>
फिर अगर आपने साग खाना तो साग के साथ खा सकते हैं।
तो पहले साग के साथ ही ले लेते हैं एक बार। और साग में आपने क्या क्या डाला है?
सरसों का साग है और हल्का बिच्छू गुट्टे का पत्ता भी मिक्स होता है, ताकि ना तो साग का फ्लेवर और अच्छा हो जाए।
पत्ता मिक्स है। अच्छा, तो ये है जी मक्के की रोटी और सरसों का साग। लेकिन मैं पंजाब में नहीं हूँ, मैं बैठा हूँ अभी Jana waterfall हिमाचल। खा करके देखते हैं। सही है यार। अब अगर आपको पता है ये भी अलग स्वाद कर रहा है, जैसे सरसों का साग होता है वैसा नहीं है।
इसके साथ भी खा
और बिच्छू कूटे के पत्ते का स्वाद अब मेरे को समझ में आ गया है,
वो हम इसमें मिक्स करते हैं ताकि, क्योंकि साग तो आप घर पे भी खाएंगे, थोड़ा फ्लेवर हटके होना चाहिए।
ये सच में हटके ये बिच्छू कूटे का फ्लेवर थोड़ा सा, मैं कैसे बताऊं इसको,
सर के पास अब बोलने के लिए शब्द नहीं बचे हैं।
<laughs> मतलब इसका टेस्ट इतना लाउड है कि कोई भी चीज में अगर ये होगा ना तो मैं तुरंत बता सकता हूँ कि बिच्छू कूटा है, इतना लाउड आता है इसका। लेकिन अच्छा लग रहा है।
लिंगड़ी की सब्जी
लिंगरी की सब्जी जो अभी हमने आपको बताई थी, पूरी इसकी मेकिंग देखी थी, बहुत सिंपल और बहुत क्विक रेसिपी है। और ये जो है ना हमने यहाँ से ली थी, देखो मेरे पीछे यहीं हम आए थे, इसको लिया, तुरंत काटा और बनाया, फ्रेश है बिल्कुल। और दीदी ने बताया था इस पर पानी नहीं लगना चाहिए, जबकि ये उगती ही पानी में है ना। ये देखो जी, ये है, मतलब ना पहाड़ी चीज़ खा के मज़ा आ रहा है आज। तुरई होती है, तुरई सुना है आपने, खाया भी होगा, तो ये कुछ वैसा सा टेस्ट करती है।
खाया है। हाँ
सही बोल रहा हूँ क्या दीदी?
हाँ जी सर जी, सही बोल रहा है।
आप सही बताना है ना।
नहीं मतलब हल्का हल्का टेस्ट वैसा होता है
वैसा सा होता है। अगर आप लोगों ने तुरई खाई होगी तो थोड़ा सा वैसा टेस्ट है, लेकिन इसके जो मेडिसिन प्रॉपर्टीज होती है ज़्यादा होती है, जैसे कि आपने बताया था।
बहुत ज़्यादा।
खाने में भी स्वाद है और सेहत के लिए भी बहुत अच्छा है, और पहाड़ी है तो फ्रेश भी है। ये चीज़ें अपने शहरों में तो नहीं मिल पाएंगी अपन को, है ना।
हिमाचल में भी हर जगह नहीं मिलती है ये चीज़ें,
बहुत बढ़िया। तो दोस्तों देखो, एक दीदी ने चीज़ बताई थी नीचे मुझे कि ये तो हमने एक रोटी ले ली, ठीक है, मक्के की रोटी है। अब ये इसके ऊपर मैं घी डाल रहा हूँ, देखो इस तरह से पहले घी डाल देता हूँ। अब ये जो है ना, ये देखो, ये है गुड़। और ये दीदी सिर्फ गुड़ है कि कुछ और मिला हुआ है इसमें?
सिर्फ गुड़ है। गुड़ का एक बुरादा बनाया होता है।
सिर्फ गुड़ है। अच्छा, तो ये बुरादा भी देखो गुड़ का मैं इसमें डाल देता हूँ। हालांकि इसकी जो रंगत है ना, जो अपने शहरों में गुड़ मिलता है उससे अलग है, और ये भी फ्रेश है, है ना, ओरिजिनल है।
हाँ हाँ जी सर।
अभी तो हमको बस इतना भी पता नहीं होता कि ओरिजिनल क्या है और वो क्या है, बट पहाड़ों में है तो एक विश्वास होता है, है ना। बाकी देखो,
आप लगभग जो भी चीज़ें खा रहे हैं हमारे घर की है। राइस हमारे खेतों में उगता है, राजमा हमारे खेतों में होती है, और जो आप कढ़ी खा रहे हैं, हम गाय पालते हैं, गाय दूध देती है, उससे लस्सी बन गया और उससे कढ़ी पर गुड़ होता है, घर पे बनाते।
अच्छा जी, मतलब सारी चीज़ें ऑर्गेनिक है, घर की है, घर पे बनी हुई है। ये है जी हमारी मीठी रोटी हो गई एक तरीके से, खा करके देखते हैं। देखो मेरे घर वाले बैठे हैं राजस्थान में, ठीक है, अगर ये इतनी दूर नहीं होते ना तो मैं पैक करा के चला जाता। हर एक चीज़ में इतना स्वाद है ना, बहुत सही बोला था आपने। घी तो पैक कर ही देना आप, मैं यहाँ से घी तो लेके जाऊंगा अपने घर। घी का जो फ्लेवर है ना बहुत सही आ रहा है। और अब आप मेरे पीछे देखो एक बार, ये पूरा फील है देखो, ये इसका अचार है लेगरी का। ये मैं थोड़ा सा ही टेस्ट करता हूँ, थोड़ा सा ले लेता हूँ इसमें से इतना, और यहाँ रख देते हैं, तोड़ते हैं और ये उठाते हैं लेगरी का अचार। ये देखो है, अब इसको खा करके देखते हैं। पहला बाइट लोगे ना तो सरसों होता है ना, सरसों, उसका तीखा सा एक फ्लेवर नहीं होता, वो आएगा पहले मुंह में। लेगरी का फ्लेवर तो जा चुका है, सरसों, खटास और भी जो मसाले डलते हैं ना अचार में, सारे मसाले फील हो जाएंगे खाते ही। बहुत सही यार, खट्टा सा, बहुत शानदार।
देखो चीज़ तो है, एरिया बहुत अच्छा है, माहौल बहुत अच्छा है, बैकग्राउंड देख लो यार, ऐसे बैकग्राउंड्स के लिए लोग मेरे ख्याल में हज़ारों रुपए खर्च करते हैं ऐसे फील लेने के लिए, और मैं सिर्फ आया हूँ 7000 फीट ऊपर, ये खा रहा हूँ खाना बिल्कुल नॉमिनल कॉस्ट पे। कॉस्ट क्या है लास्ट में बताऊंगा, पहले अपन ये देख लेते हैं। देखो ये अब है, ये देखो जी, ये है कढ़ी। हालांकि कढ़ी एक ऐसी चीज़ है जो सबके घर में बनती है, बट टेस्ट थोड़ा थोड़ा अलग हो जाता है बनाने का स्टाइल। ये खाते हैं एक बार, देखो शुद्धता होती है ना, समझ में आ जाती है एक ही बाइट में। अब मैं क्या बार बार तारीफ करूं, अब मैं बस खाऊंगा और हंसूंगा तो आप समझ जाना अच्छी चीज़ है। ये ज़्यादा बोलने से भी ऐसा लगता है कई बार कि यार इतना कितना ही अच्छा लग रहा है इसको, या तो फेक है या तो सच में ही मज़ा आ रहा है। तो सच में मज़ा आ रहा है मेरे को। एक और बाइट, ये देखो इसमें प्याज भी है, बहुत ही बढ़िया। चावल को अपन चावल के कॉम्बिनेशन के साथ ही खाएंगे, राजमा चावल। तो इनका राजमा का पहले कंसिस्टेंसी देखो आप, देखो राजमा की कंसिस्टेंसी देखो आप। दूसरी जगह पे आप जाओगे ना, थाली लोगे तो बिल्कुल पानी मिलता है, और इसकी कंसिस्टेंसी देखो कितनी क्रीमी है। अब इसको लेते हैं अपन, इसके ऊपर चावल, इनके मोटे चावल है, पहाड़ी लाल चावल, इसको भी उठाते हैं। ये देखो जी, ये है बाइट। राजमा चावल का बेहतरीन कॉम्बिनेशन। राजमा है ना, राजमा की क्वालिटी उसकी सॉफ्टनेस से पता चल जाती है कि मुंह में जाके कैसे घुल जाता है वो। क्वालिटी बहुत अच्छी है भाई। देखो हर चीज़ एक्सपीरियंस करने की होती है। हम लोग इतनी ऊपर आए गाड़ी लेके, क्यों आए? हमें एक तो jana waterfall जो Manali में बहुत फेमस है, Manali Kullu के पास में नगर में, ये पर्यटन स्थल है। लोग यहाँ पे बहुत सारी एक्टिविटीज़ के लिए आते हैं, जैसे बंजी जंपिंग हो गया। देखो यहाँ तक जहाँ हम लोग बैठे हैं ना अभी, यहाँ तक तो आप गाड़ियाँ ला सकते हो। फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा ट्रैक करके 300 मीटर ऊपर जाना पड़ेगा, वहां से आपको jana waterfall जो एग्जैक्टली है jana waterfall, वो आपको दिखेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात बताता हूँ, यहाँ पे बहुत सारे जो है ना फिल्म स्टार्स आकर के गए हैं, जैसे अनन्या पांडे इन्होंने बताया था, और Sunny Deol की तो उन्होंने फोटो भी लगा रखी है अपने उसमें इनके बेटे के साथ में। तो यहाँ पे बहुत सारे फिल्म स्टार्स भी आते हैं। देखो हर किसी को वादियाँ पसंद है, नेचर पसंद है, मुझे भी पसंद है, बट इतना ही पसंद है जितना आओ एंजॉय करो और चले जाओ। <laughs> ठीक है जी, ये थी मेरी कंप्लीट थाली यहाँ पर। तो अब जो इसकी रेटिंग होनी चाहिए ना <clears throat> वो बकायदा ये ही होनी चाहिए जो आपको स्क्रीन पर लग रही है, इससे 1% कम नहीं, क्योंकि सारी चीज़ों में इतना सही टेस्ट है ना, तो रेटिंग तो यही होनी चाहिए इसकी। उसके अलावा जो इसकी प्राइस है वो भी आपको स्क्रीन पे दिख रही होगी। जी हाँ, ये है इसकी प्राइस। इतने सही प्राइस में आपको इतना सही व्यू, इतना सही बैकग्राउंड, इतना सही खाना मिल रहा है, और आपको क्या चाहिए। ये एक्सपीरियंसेस मैं कर तो रहा हूँ, मैं अपने आप को लकी मानता हूँ, लेकिन मैं चाहता हूँ कभी भी आपको समय मिलता है तो ऐसी जगह जाइए, एक्सपीरियंस कीजिए और ऐसा डिलीशियस खाना खा के देखिए, आपको मज़ा आ जाएगा। मैंने कोशिश की आपको सारी चीज़ें दिखाने की, I hope मैं सक्सेसफुल रहूँगा उसमें। So I think this is it for now. अब मैं आपसे मिलूंगा किसी और दिन, किसी और नई जगह, किसी और नए जायके के साथ। Till then be happy.